नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि जिपोड़ CV200 टाबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, जिपोड़ CV200 टाबलेट को कैसे लेना चाहिए, और जिपोड़ CV टाबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि जिपोड़ CV टाबलेट को लेते समय क्या क्या सामधानिया रखनी चाहिए, जिपोड़ CV एक ब्रैंड नेम है, जिपोड़ CV टाबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, जिपोड़ CV टाबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन सेफपोडॉक्सिन 200 mg और पोटाशिम ट्लाविलनेट 125 mg होता है, जिपोड़ CV एक एंटिबायोटिक दव जिपोड़ CV टाबलेट का उप्योग शरीर में बैक्टिरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे फैफरों में बैक्टिरियल इंफेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खासी होने पर, पेट में इंफेक्शन होने पर, दातों या मसूरों में इंफेक्शन होने प जोडो या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर, पेशाब में इंफेक्शन होने पर और कान नाग गले या तवचा पर इंफेक्शन होने पर डॉक्टर जिपोड सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्टर जिपोड सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में जिपोड सीवी टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में जिपोड सीवी टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बध़जमी होना, वचा पर रैशेस होना, वचा पर खुजरी होना, पेट में दर्ध होना और दस्त होना आदी साइड इफेक्स जिपोड सीवी टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की जिपोड सीवी टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। अलग भी हो सकती हैं. इसलिए आपको जिपोड सीवी टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि जिपोड सीवी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. जिपोड सीवी टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने जिपोड सीवी टैबलेट को लेने की सलाह दी है क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक Zipode CV टैबलेट को लेने से एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है और एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और जिपोड़स CV टैबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है इसलिए आपको जिपोडस CV टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए जिपोड सीवी टैबलेट वाइरल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में जिपोड सीवी टैबलेट की डोज घटानी पढ़ सकती है। वैसे जिपोड सीवी टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुँचाती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी जिपोड सीवी टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को जिपोड सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका जिपोड सीवी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं झाल